हाई श्रेंट्स गुड़ मॉर्णिंग गुड़ मॉर्णिंग टॉल ओफ यू कैसे हैं आप लोग असा करता आप लोग पढ़ाए अच्छा से चल रहा होगा और आप भी अच्छी होंगे तो चलिए जैसे कि आपको पाता है हम लोगों ने ग्रामर सेशन में शुरू किये थे अच्छा होगा देखिए अभी हम लोगों ने सुरू किये हैं डिग्री डिग्री से पहले इसका एक बीडियो अल्रेडी के में डाल चुका हो उसका नाम है आपका पॉजिटिव डिग्री नहीं दिए हैं तो उससे देखिए फिर इसे देखिएगा क्योंकि पॉजिटिव तीन परकारक था आपको अच्छी तरह से पहला होता पॉजिटिटिव दिश्रा विए और तिसरा होता सुपर्वर्लटिव दिए तो आगर आप वह नहीं देखे हैं तीन तो उससे पहला देखिए ना तो चलिए देखते हम लोग पहला पॉज़ेए इसका वह कुछ रोल्स हो इस तरह दिये तो उसी तरह इसमें हम दो देखेंगे comparative degree के बारे में comparative degree में देखिए rules जो होती है सबसे पहले होते आपको proper noun क्या होता आपको proper noun सबसे पहले लिखेंगा proper noun उसके बाद लिखेंगे helping भर उसके बाद आपको helping भर के बाद हो जाएगा आपको प्रोपर नावन, हेल्पिंग भर, उसके बाद होगा comparative degree, क्या लिखेंगे, comparative degree उसके बाद लिखेंगे, plus, then उसके बाद लिखेंगे, any other ठीक है, उसके बाद आपको लिखेंगे, compliment ठीक है, तो इस तरह आपको यह बनता है, completed ठीक है, तो यह इस तरह से आप अगर comparative degree बनाएगा, तो comparative degree में यह rules आप यूज कीजिएगा, या फिर यह formula आप इस्तमाल करिएगा, क्योंकि यह इस फर्मूला का इस्तमाल करने से आपका जो comparative degree बिल्कुल ही सही बन जाएगा, जिस तरह positive degree, no other से बनाये थे या फिर very few से बनाये थे उसी तरह competitive degree बनाते समय हम लोगों में पहले क्या इस्तमाल के प्रोपर नाउन उसका बाद helping भर इसका बाद comparative degree उसका देन फिर any other फिर compliment तो इस तरह आप इसको बनाएगा तो आपको यह बात तो पहले से पता होगा कि यह यह helping भर या फिर complete degree सारे के सारे explain और लड़ी मैंने कर चुका हूं पहला वीडियो जो की positive degree का वीडियो था तो चली इस पर हम लोग आते हैं दिखे इसका एक और चीज़ स्टार्ट करते हूं कि अगर आपका sentence में करना कर देखार करेंगा तो चीज़ को बढ़ेने का जरूरत नहीं हो से स्टार्ट ड़ेजता हो जाया कास्ट पर उसके लिए को कुछ भी नहीं कुछ नहीं करना है यहां पर इस्तमाल किजएगा मतलब अगर आपका भेरी फ्यूव है तो सिर्फ मोस्ट का तो इस चीज को आप समझेगा अगर स्टार्टिंग कहीं भी भेरी फ्यूव से स्टार्ट मिल जाए तो आपको इस्तमाल बस कुछ नहीं टेंशन ज्यादा नहीं लेना है इस बस एनी क जाएगा मोस्ट उच किजए कब होगा यह भेरी फिर से स्टार्ट होगा कोई भी सेंटेंस तब यह इस्तमाल करना है अदर्वाइस आपको जैसे बता जारा वैसे करना दूसरा पॉइंट एक और समझेगा इसी के साथ समझा दिया जा रहा है कि अगर आपका सेंटेंस में क सबसेंटेंस में कैसा दिया धास दोनों जो है आपको कामान अप्रोपर राइन देया जाता है जासे की है को स Bush हमें Dekhia अम इज नोट को टॉल एज इसमें क्या दिया हुआ यह पहला बात रिसमेंदेखे अमल भी प्रॉपर नाउन है और यहां भी मिल प्रॉपर नान इसमें common noun नहीं देते हैं तो इसी चीज को मैंने अभी बस बताने कर देखे साब से पहले हम लोग जो पाहला होगा उसे हम लोग मान लेंगे subject और लास्ट नहीं या तो इसको अब्जेक्ट बने या फिर सब्जेक्ट माने दोनों ही एक ही बात हो जाता ठीक है तो इस टाइब पर देन लिल लगा लेते हैं प्लस देन फिर सब्जेक्ट माने तो इधर में subject मान लेजिए तो आप इतना समझ गेते यह अगर जब भी आपको इस टाइब को कोश्चन रहे तो आपको इस फर्मूला में बनाना है किस जब आपको सेंटेंस में नोट लागा रहा है तो आप आपको हमेंसे याद रखने याद इस्तमाल करना है अगर यह जिए नहीं रहाथ है तो हमें यह उस्तमाल करना है यह इस चाला करना जाला तुब यह बारा फर्मूला इस्तिमाल करना था तीनों चीज आपने सीख गिया तीन फर्मूला मैंने बता है तीनों अच्छी तरह से आप नोट डाउन कर लिजिए चले कोश्चन पर आते हैं कोश्चन गया है अमल इस नोट दोटनों ही प्रपाण होता है तो मैंने पहला का मान لिया मैंने सब्जेक्टाइब मचाँ समौट आयव के पहाँ है शोड़ नोट लीके इस टाल का MORE कि ट्था अव्यविच्टा तो अललन टोलर उसके बाद किया जिए यह लोग अचछी तरह से पत्सक्राइब फिर्म लग नौर्च इस नॉट्ज इसथ नोर्फ इस्ट जो है क्या है नौर्मल कॉस्चन का रूप में हम लोग इसे माले समझते हैं और शी क्या है एक कॉमन है यह यह ऐंव लृफ्सन है यह कंप्लिमेंट इस चीज हम लोग वाली परीज यह। तो चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सबसे पहले क्या प्रबपर नान का रूप में क्या दिया गया है ग्वहार्टि दिया तो ग्वहार्टी का लिखेंगे इस चीज को में समझ चुका है उसका भात करते लिख लेता है उसका बात क्या अगा就到 ओल्टर ओल्ड़ियों सिर लिख लेते हैं मतलब हमें इस फॉर्मेट पर बिठा देना है ज्यादा सिमाज नहीं नहीं है बस यह याद रहात आपका कोई भी कोश्चन आराम से बन जाएगा बस कुछ देख लेते हैं प्लस कंप्लिमेंट रूप में क्या है कंप्लिमेंट कंप्लिमेंट की हम नावन क्या जाएगा एक हो चुट हुआ है ठीक है? तो इनी ओदर सीटी इनी ओदर सीटी इन द नर्थ इस्ट इस्ट देखिए कुछ-कुछ हो जाता है जो छुट जाता है इसा बात निये की एंसान ही है देती है इसा कोई बात नहीं है इहां पर आहिए फर्मूला लिखते हैं मिया पर क्छोट गया था तो चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं लिखेंगे इसका एंसर क्या हो जाएगा तो यह आपका सबसे पहले तो इसका यह प्रोपर नाम नहीं तो पर प्रोपर ही लिखेंगे इस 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 बेस्ट क्या हो जाएगा बेटर इस इज बेटर क्योंकि दिखे है इसका बाद के कंपेट लिए इसका बाद क्या चाहिए के देन-n, अधर गृति देन फर हैं कि लिए हैं हैं थर फिख लिए देन ऐनी तर र pearडन के बाद आप अधर हम एन अधर के देन एन अधर का बाद this one this is the best book book का बारे में बोड़ा common on the common net this is the better than any other book any other book on the subject is the compliment on the subject question of four में क्या दिया he is the best boy in the class इसका answer क्या हो जागा बता ही आप लो तो इसका answer आपको खुद ही सोचना है फिर आप इसको हमें बताओंगा ठीक है आई थिंक आप लोगों ने सोच लिया होगा और आप देखे मिला लिजे बस तो देखे इसका हो जाएगा ऐनी अधर वैं इन अधर ब्शै और इन दर ग्लास इन ग्लास हरी हमारा जाएगा आंसा चलीए नेक्स्ट हम लोगे देखे हैं क्यों कॉर्चन नमबर फाइगो च्टा क्या दिया हो है कलकाता इस्ट पोपुलस्ट सब्सक्ट्रश में ठीक पड़नों नमबर फाइव ग्ष यहाँ पर क्या हो जाएगा सबसे पहले प्रोपर नान को रूपने है कलकाटा तो कलकाता लिखे पहले कलकाटा इज कलकाता इस हेल्ब है उ क्लुकाटा इज इसके बाद हमें क्या चाहिए देन एनी अदर शीटी कहां पर इन इनडिया इन इंडिया आप यह समझ में आ गिया होगा ना चलते हैं लोगा कोशन नमबर 6 का उपर कोशन नमबर 6 दिख्या दिया हुआ है क्या होता है जाक इसलिक भी अचाव इस दाफ लिकाओ यह भी ने आपने हो दो हीं टेम्हा पर भी फैने हीना भी दाफ जिर टों लिकाओ और कि एनिवाल तो यह देखिए एक बार मैंने समझा चुका हूं इसलिए हम बार बार नहीं बता रहे हैं ठीक है इस चीज को आप लोग समझते रहेगा बैस मैं आंसर को यह करते हूं जा रहा हूं ठीक है नेक्स्ट है नो अदर बॉक्सर इस ग्रेटर एज मेरिकॉम तो इस क्या हो जाएगा सब्से पहली हमें चี้ह प्रोपा-णा को रूप 같 यह मैरी कॉम दिया हूए खैक है और बॉक्षर कों हो जाता बॉक्सर तो बहुट सारा होता है तो हो जागा कोम नों ठीक है तो देखिए सब से स्टार्ट करने है तो क्या स्टार्ट करते हैं अ का मैरिकॉम का मैरे का मुई स्टिश डिस ग्रेस ग्रेति दिया है अ ग्रेट कवर क्या होजा जागा क्या गूिज घ्र इस ग्रेटर स्टК पाद छे देन के एनी और एनी ओदर बॉक्सर ठीक है चलिए नेक्स देखते हैं कोशन नमर एट और यह कोशन नमर एक में क्या दिया हुआ है ही डाज नोट राइट एज फार्स्ट एज इस फ्रेंड ठीक है तो क्या लिज जाएगा आप यह सबसे पहले हिस फ्रेंड यह हिस फ्रेंड ह्यूस के बदिया राइट रिखा था दिया क्या आपका राइट 폭औ कर रूपमी अर रूपमी इलिखे राइट द यह फेरेंड सानीफ Calum नेस्ट है, question number nine, question number nine क्या दिया हुआ है, चलि हम लोग देखते हैं, next question बे, the next question है, this is the one of the best college in northeast, तो इसका answer क्या हो जाएगा आपका, this is, this is the best क्या हो जाएगा, this is better, best क्या हो जाएगा, better, this is better than, this is better than, this is better than, उसका बाद इसमें देखिए है, one of the use हुआ है, ना, this is better than, one of the, जभी भी आप करा है, तो यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं, most का, this is better than, most, क्या यूज़ करेंगे, most, जभी भी one of the use रहा है, तो क्या यूज़ करेंगे, most का यूज़ करेंगे, most, other, most other, college, college, colleges in the northwest, in the north, बस, ऐसे बनेगा, यह most से आपको डिफ्रेंट से समझेगा, यह one of the, के लिए, यह most आया है, देन, एनी नहीं तो, otherwise, एनी ओदर आता, चलिए, नेक्स्ट हमने देखते हैं, नेक्स्ट कोश्चन और यह लास्ट कोश्चन है, आज हम 10 कोश्चन रखे हैं, तो 10 कोश्चन में क्या है, no other train, के दिए, no other train, runs as fast as राजधानी एक्सप्रेस, ठीक है, तो इसमें इसका आंसर आपको क्या हो जाएगा, दा राजधानी, दा राजधानी, दा राजधानी, दा राजधानी एक्सप्रेस, दा राजधानी एक्सप्रेस, राजधानी एक्सप्रेस, राजधानी एक्सप्रेस, राजधानी एक्सप्रेस, राजधानी एक्सप्रेस, राजधानी एक्सप्रेस, राजधानी एक्सप्र और यह हो गया फूल स्टॉब तो इसी के साथ आज के जो हमारा कॉंपरेटिव डिग्री का जो वीडियो से वह यहीं पर हम लोग खतम करते दस कोस्टन के साथ और आपको यह बहुत ही अच्छा लगा होगा यह करके अगर आप नहीं सके तो एक बार और इस वीडियो को देख फिर से देखिए दो से तिन बार देखिएगा तो आपको ज्यादा समझ में आएगा तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं नेक्ट क्लास में फिर मिलेंगे सुपर लेटिव डिग्री के साथ तब तक के लिए थैंक्यू धनेवाद